दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अगर कुत्ते और चीते के बीच जंग हो तो कौन जीतेगा? वेल तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर इन दोनों के बीच कौन जीतेगा। वैसे तो दोस्तों, हमें लगता है कि कुत्ते पालतू जानवर होते हैं और हम इन्हें अपने घरों में भी पालते हैं, क्योंकि ये बहुत वफादार होते हैं और अपने मालिक के लिए अपनी जान तक दे सकते हैं। लेकिन आज हम जिस कुत्ते के बारे में बताने जा रहे हैं वो कोई आम कुत्ता नहीं है। ये कुत्ता अपने मज़बूत बाजुओं से बड़े से बड़े खूंखार जानवर को भी मात दे सकता है। लेकिन क्या ये चीते को भी हरा सकता है या नहीं? ये बात आपको थोड़ी ही देर में पता चल जाएगी। वैसे हमें लगता है कि चीता बहुत खतरनाक होते हैं, तो चलिए पहले चीतों के बारे में ही बात करते हैं। चीतों को Big Cats का सबसे खतरनाक शिकारी माना जाता है। चीते की रफ्तार बेहद तेज होती है। जब भी कोई जानवर अपने तेज रफ्तार से दौड़ता है तब भी ये चीते उनका पीछा कर लेते हैं और बेहद आसानी से उन्हें अपना शिकार बना लेते हैं। खरगोश, हिरन, जंगली सुअर, इन सबको पकड़ना तो एक चीता के लिए बाएँ हाथ का खेल होता है। इनकी आँखों में ही देखकर आपको पता चल जाएगा कि ये कितने खूंखार होते हैं। इनकी आँखें चमकीली और डरावनी होती हैं और इनके आँखों से इनके मुँह तक एक काली लाइन आती है। इस लाइन को आँसू रेखा कहा जाता है। ये लाइन इन्हें धूप में बचने से हेल्प करती है। साथ ही इन्हें अपने शिकार को दूर से देखकर उस पर झपट्टा मारने में भी ये मदद करती है। यूँ तो आमतौर पे चीते पेड़ों पर नहीं चढ़ते हैं, लेकिन जब सामने खतरा होता है तो ये पेड़ों पर भी चढ़ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, खतरा होने पर या शिकार पकड़ने के लिए चीता आसानी से पेड़ों पर चढ़ जाते हैं और जरूरत पड़ने पे तैर भी सकते हैं। इनके शिकार करने का तरीका भी बेहद अलग होता है। ये पहले अपने शिकार को अच्छे से देखते हैं। अपने शिकार के लिए घात लगाकर ये काफी देर तक बैठे रहते हैं और जब इन्हें तसल्ली हो जाती है कि अब ये शिकार कर सकते हैं तो ये अपने शिकार पर टूट पड़ते हैं। इस दरमियान इनकी तेज रफ्तार 60 किलोमीटर प्रति घंटे पहुँच जाती है। ये बहुत ही चालाक और तेज प्राणी होते हैं। एक नर चीते का वजन 70 से 75 किलोग्राम होता है, जबकि एक फीमेल चीते का वजन 50 से 60 किलोग्राम तक होता है। अगर लंबाई की बात करें तो नर चीते की लंबाई 2.85 मीटर होती है, वहीं मादा की लंबाई 2.65 मीटर होती है। इनकी औसत उम्र 12 से 17 साल होती है। अब बात करते हैं कुत्ते की। आपको बता दें कि हमने कोई आम कुत्ता नहीं बल्कि बेहद खतरनाक कुत्ता लिया है। इसका नाम है डोगो अर्जेंटीनो। आप इसे देखकर ही अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कुत्ता कितना ताकतवर है, लेकिन आगे आपको इस वीडियो में इसके ताकत का और भी नमूना देखने को मिलेगा। ये कुत्ता बेहद पावरफुल होता है। आमतौर पे हम सफेद चमड़ी देखकर उसके तरफ अट्रैक्ट होते हैं, लेकिन इनकी ये सफेद चमड़ी आपको झटका दे सकती है। हालांकि ये आम कुत्तों के जैसे ही इंसानों के लिए वफादार रहते हैं, लेकिन केवल तब तक जब तक इनको गुस्सा ना आए। कुत्ते की ये प्रजाति क्यूट होने के साथ साथ बेहद खतरनाक भी है। इन कुत्तों का वजन तकरीबन 45 किलोग्राम होता है। बाकी अगर इनका अच्छे से देखभाल किया जाए तो इनका वजन और भी ज्यादा बढ़ जाता है। बात करें अगर इनकी लंबाई की तो इनकी लंबाई 60 से 70 सेंटीमीटर होती है। ये देखने में बेहद शांत और स्वभाव से बेहद खूंखार होते हैं। चाहे इसके सामने शेर हो, टाइगर हो या फिर चीता, उनसे मुकाबला किए बगैर इन्हें चैन नहीं पड़ता। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर ये जानवर एक दूसरे के सामने आ जाए तो जीत किसकी होगी? क्या मोटा तगड़ा डोगो अर्जेंटीनो जीत पाएगा या खूंखार चीता यहाँ भी बाजी मार जाएगा? ये युद्ध शुरू होगा इन दोनों की मुलाकात से। यहाँ कुत्ते ने चीते को देखा और चीते ने भी कुत्ते को देखा। अब शुरू होता है इन दोनों के बीच घमासान। कुत्ता तेजी से चीते की तरफ भागता है, तभी ये दोनों लड़ते लड़ते पहाड़ से नीचे आ गिरे।
आप इस कुत्ते को देख के समझ ही सकते हैं कि कैसे इस कुत्ते ने हमला बोल दिया है। वहीं चीता खुद को बचाने में लगा हुआ है। यहाँ तो ये समझ पाना भी मुश्किल है कि आखिर ये फाइट कहाँ तक जाएगी और आखिर में जीत किसकी होगी। अगर आपको लगता है कि यहाँ चीते की जीत होगी तो आपको और भी वीडियोस देखनी होगी, जैसे कि आप इस क्लिप में देख सकते हैं। इस वीडियो में ये तेंदुआ जंगल से बाहर आ गया, तभी कुछ कुत्तों की नजर इस पर पड़ गई। कुत्तों की संख्या ज्यादा थी, इसीलिए ये तेंदुआ यहाँ से भागने लगता है। तेंदुआ काफी दूर तक भागता है, लेकिन ये कुत्ते उसका पीछा करते रहते हैं और अंत में इसे पकड़ भी लेते हैं। देखते ही देखते ये कुत्ते इस तेंदुए पे हमला शुरू कर देते हैं। ये कुत्ते लगातार इस तेंदुए के ऊपर टूट पड़ते हैं। दोस्तों, कुत्ते एक ऐसे जानवर होते हैं जो शेर से भी नहीं डरते हैं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। ये कुत्ता इस शेरनी को काफी परेशान करता है और उसके सामने उछलता है और उस पर झपट्टा मारता है। यहाँ तक कि शेरनी को काटने के लिए भी दौड़ता है, पर शेरनी उसका कुछ नहीं बिगाड़ती और खुद ही अपने पैर पीछे कर लेती है। खैर, बाद में ये कुत्ता यहाँ से चला जाता है और ये शेरनी वहीं खड़े खड़े तमाशा देखती रहती है। दोस्तों, यहाँ इस वीडियो में कुछ लोग जंगल सफारी में घूम रहे थे, वहीं ये कुत्ता भी मौजूद था। इस कुत्ते को देखते ही एक तेंदुआ इस पर टूट पड़ता है, लेकिन कुत्ते की किस्मत अच्छी थी कि गाड़ी में बैठे लोगों ने शोर मचा दिया, जिसके बाद ये तेंदुआ यहाँ से भाग जाता है। दोस्तों, इस वीडियो को कुत्ते के मालिक ने शूट किया था। यहाँ रात में एक तेंदुआ आता है और इस कुत्ते के ऊपर हमला कर देता है। कुत्ते के मालिक को पता था कि अगर वो यहाँ आया तो उसके जान को भी खतरा हो सकता है, इसीलिए वो दूर बैठकर वीडियो बना रहा था और इनके लड़ाई का तमाशा देख रहा था। तेंदुए ने कुत्ते की गर्दन को जबरदस्त तरीके से पकड़ लिया था, पर उसके बावजूद भी ये कुत्ता यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था। ये बात साबित करती है कि कुत्ते कितने वफादार होते हैं। खैर, काफी देर तक लड़ाई होने के बाद कुत्ता खुद को बचा लेता है और अपनी गर्दन को छुड़ाकर यहाँ से भाग जाता है।